Class 11th maths में ट्रिग्नोमेट्री आज हम पार्ट फोर कर रहे थे। अभी तक हमने कोई भी कोर्स का सिलेबस, अभी तक हमने कुछ भी सिलेबस स्टार्ट नहीं किया है, कोर्स स्टार्ट नहीं किया है, अभी तक हम सिर्फ बेसिक पढ़ रहे थे। तो ये आज हमारा बेसिक का लास्ट पार्ट है, ठीक है। तो इसके अंदर मैं सिर्फ आपको बता रहा था कि हमने पहले ट्रिग्नोमेट्री कैसी पढ़ी थी, अब ट्रिग्नोमेट्री कैसे पढ़ना है। तो मैं आप सभी को एक चीज़ बोल रहा हूँ कि आप सब मैथ्स की बुक अब परचेस कर लें, क्योंकि अब मैं कल से सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ाना स्टार्ट कर दूंगा, ठीक है। अभी तक आपको सिर्फ बेसिक बताया था कि हमें मैथ्स को कैसे पढ़ना है। तो आप सभी को एन सी ई आर टी की जो क्लास 11th की बुक है वो लेके आना है, और रेफरेंस के तौर पे आपको आर बी त्रिपाठी की बुक लेके आना है, ठीक है, आर बी त्रिपाठी। अब आर बी त्रिपाठी की बुक इसलिए क्योंकि क्या होता है कि एन सी ई आर टी में इतने क्वेश्चंस नहीं होते हैं कि अपन प्रैक्टिस कर पाएँ तो अपने कंसेप्ट क्लियर हो जाएं। एन सी ई आर टी के अंदर क्वेश्चंस बहुत अच्छे होते हैं, बट क्वेश्चंस की जो संख्याएँ होती है, नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस, वो क्या होते हैं, कम। तो हमें प्रैक्टिस के तौर पे आर बी त्रिपाठी की बुक लेके आना है, ठीक है। और साथ में एन सी ई आर टी की बुक जो गवर्नमेंट की आती है वो एन सी ई आर टी की बुक लेके आना है, ठीक है। तो फिर हम क्या करेंगे, नेक्स्ट डे से हमारा सिलेबस स्टार्ट करेंगे। अभी तक सिर्फ बेसिक चल रहा था और आज बेसिक की लास्ट क्लास में मैंने आपको जो साइन और कॉस और टेन के एंगल्स निकालना सिखाए थे उसी में बेस्ड आज हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। तो I hope कि आप सब लोग आज बुक्स ले लेंगे और जैसे ही बुक, अ, परचेस कर लें, आप इसको नई भी ले सकते हैं, आप इसे सेकंड हैंड भी ले सकते हैं। सेकंड हैंड के लिए ज़्यादा पुरानी नहीं लेना है, एक या दो साल पुरानी चल सकती है, उससे ज़्यादा पुरानी नहीं लेनी, क्योंकि उससे ज़्यादा पुरानी लेंगे तो सिलेबस आपको चेंज मिलेगा। इसलिए कोशिश करें कि आप नई ही लें, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं कुछ क्वेश्चंस पे। तो जो मैंने आपको साइन कॉस टेन के एंगल्स निकालना सिखाए थे, अब हम उस पर बेस्ड आज क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। चलिए तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, मैं आपको सिर्फ प्रैक्टिस के तौर पे करा रहा हूँ और मैं आपको फिर होमवर्क में मैं भी दूंगा, तो आपको ट्राई करना है और आज ही दूंगा मैं आपको होमवर्क, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन मान लीजिए कि आपके सामने फर्स्ट क्वेश्चन आया कि sine 660 degree cos 330 degree plus sine 150 degree cos 120 equals to क्या आना चाहिए, माइनस वन। मतलब ये आपको प्रूव करना है, ये आपको प्रूव करना है। तो इससे पहले अगर कोई भी बच्चा क्लास में नहीं आ पाया था या फिर उसके लेक्चर्स मिस हो गए थे, कुछ भी दिक्कत हुई है, कोई टेंशन की बात नहीं है, कोई कुछ नहीं है, हमने अभी तक सिलेबस स्टार्ट नहीं किया, हम सिर्फ अब, अभी बेसिक पढ़ रहे हैं। तो जिन बच्चों ने ये सब क्लास अटेंड किए उनके लिए और अच्छा है कि उन लोग को आगे के चैप्टर्स और अच्छे से आएंगे, क्योंकि मैं बिल्कुल स्टार्टिंग से स्टार्ट करने वाला हूँ। ये सब सिर्फ बेसिक चल रहा था। अब हम सिलेबस को स्टार्टिंग से स्टार्ट करेंगे तो उसके अंदर आपको और अच्छे से एक एक चीज़ें क्लियर होंगी, ठीक है। तो ये मैंने आपको सिर्फ बेसिक के तौर पे बताया था कि कैसे क्या हमें करना है। तो ये आपके सामने फर्स्ट क्वेश्चन है। अब क्या है, साइन 660 डिग्री। अब आप पहले साइन 660 डिग्री की वैल्यू कैसे निकाल सकते हैं, देखिए देखिए मैं आपको ये रफ में बता रहा हूँ कि हम दो तरीके से, एक तो हम क्या लिख सकते हैं two into three sixty minus sixty degree. इसका मतलब क्या, देखो जो सर्कल है, अगर जैसे मान लो आपको किसी ने बोला है कि साइन सेवन फिफ्टी की वैल्यू निकालो, किसकी निकालो, सेवन फिफ्टी की, तो आप क्या, आप क्या करेंगे कि सर देखो कि थ्री सिक्सटी प्लस थीटा तो होता है, तो थ्री सिक्सटी प्लस आप थीटा करेंगे, इसकी जगह आप क्या कर सकते हैं टू प्लस थर्टी, क्योंकि देखिए आप जैसे राउंड में आएंगे थ्री सिक्सटी मतलब एक सर्कल कंप्लीट किया मतलब वैल्यू वहीं आ गई, फिर से आएंगे तो थ्री सिक्सटी और ऐड, ऐड हो जाएगा, मतलब कितना हो जाएगा सेवन ट्वेंटी, मतलब आप फिर से वहीं आ गए। तो थ्री सिक्सटी इंटू टू मतलब थ्री सिक्सटी के कितने राउंड लगा लिया हमने टू, तो कितना आ गया सेवन ट्वेंटी और प्लस थर्टी, तो सेवन ट्वेंटी प्लस थर्टी कितना हो गया सेवन फिफ्टी। अब इस टू से तो कोई सेंस नहीं होता है, ठीक है। तो sine three sixty plus theta, तो थ्री सिक्सटी में चेंज होता है क्या, नहीं होता है, तो साइन का साइन रहेगा। अब थ्री सिक्सटी प्लस मतलब थ्री सिक्सटी प्लस जा रहा है, मतलब इस क्वाड्रेंट में सभी पॉजिटिव होते हैं, तो क्या आ गया थर्टी, तो क्या आ जाएगी वन बाय टू, तो साइन सेवन फिफ्टी की वैल्यू क्या आ जाएगी वन बाय टू। तो ऐसे करना है, ठीक है, अगर ज़्यादा बड़ी वैल्यू आती है। चलिए तो अब हम किसकी वैल्यू, वैल्यू हम किसकी वैल्यू निकाल रहे थे, साइन साइन सिक्सटी, ठीक है। तो क्या निकालेंगे sine two into three sixty minus sixty, इसका मतलब क्या हुआ सेवन ट्वेंटी माइनस सिक्सटी, तो कितना आता है सिक्स सिक्सटी आता है। तो sine three sixty minus theta, three sixty में चेंज होता है क्या, नहीं होता, तो क्या आ जाएगा साइन सिक्सटी। अब चेक करो कौन से क्वाड्रेंट में, तो थ्री सिक्सटी माइनस मतलब इसमें सिर्फ कॉस का रिजल्ट प्लस में होता है, बाकी सब माइनस में होता है, तो माइनस में आ जाएगी। तो माइनस साइन सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है रूट थ्री बाय टू। आई बात समझ में, ये हमने कैसे निकाला है, तो क्या आ गया minus root three by two, ये, ये रख दिया, कुछ नहीं मतलब मल्टीप्लाई ब्रैकेट में रखना है। अब किसके निकालेंगे कॉस थ्री थर्टी की, तो कैसे निकाल सकते हैं cos three hundred plus thirty, sorry हमें इसको चेंज किस किस में करना है, तो हम क्या कर सकते हैं cos three sixty minus thirty कर सकते हैं। तो थ्री सिक्सटी में से थर्टी जाएगा तो क्या आएगा थ्री थर्टी। अब पहले तो थ्री सिक्सटी में चेंज होता है कि नहीं होता, तो कॉस का तो कॉस ही आ गया और थीटा। अब चेक करना प्लस में आएगा कि माइनस में आएगा, तो आप बताइए कि कॉस थ्री सिक्सटी तो थ्री सिक्सटी माइनस थीटा है, तो मतलब माइनस आया तो मतलब यहाँ सिर्फ कॉस का रिजल्ट प्लस में आएगा, तो कॉस का रिजल्ट प्लस में आएगा, तो कॉस थर्टी की वैल्यू क्या होती है रूट थ्री बाय टू, तो ये भी क्या आ जाएगा रूट थ्री बाय टू।
अब प्लस किसकी निकालेंगे? साइन वन फिफ्टी की। तो देखें, ये मैं रफ में निकालूँ, ठीक है? तो साइन वन फिफ्टी की हम कैसे निकाल सकते हैं? इसके भी दो तरीके हैं। एक तो क्या कर सकते हैं, sine one eighty minus theta, तो वन एट्टी में थर्टी आए तो क्या बचेगा? वन फिफ्टी। और वन एट्टी में चेंज होता है कि नहीं? अब चेक करें कि वन एट्टी माइनस मतलब कौन से क्वाड्रेंट में? सेकंड में। और सेकंड में क्या होता है? साइन का रिजल्ट प्लस में आता है, तो क्या आ जाएगा? साइन थर्टी। और साइन थर्टी की वैल्यू क्या होती है? साइन थर्टी की वैल्यू क्या होती है? फिर से चेक करें आप क्या आ रहा है। तो साइन थर्टी की वैल्यू क्या होती है? वन बाय टू इंटू। अब किसके निकालना है? कॉस वन ट्वेंटी की। तो कॉस वन ट्वेंटी की हम कैसे निकाल सकते हैं? तो कॉस क्या लिख सकते हैं? Ninety plus thirty. अब नाइन्टी में तो क्या होता है? चेंज, तो क्या हो जाएगा? साइन, और ये क्या आ जाएगा? थर्टी। लेकिन ये नाइन्टी प्लस मतलब कौन से क्वाड्रेंट में आ गया? ये होता है नाइन्टी, ये हो गया प्लस, कौन से क्वाड्रेंट में आ गया? सेकंड। और सेकंड में तो सिर्फ साइन का रिजल्ट प्लस में होता है, बाकी ये तो कॉस का रिजल्ट है, साइन तो किसमें आएगा? माइनस में। तो minus as it is, sine thirty की वैल्यू क्या आ गई है? वन बाय टू। तो क्या आ जाएगा? Minus one by two. अब हमें ये लेके आना है, चलिए तो रूट थ्री, रूट थ्री का कंप्लीट थ्री, टू टू ज़ा फोर, फिर वन वन ज़ा क्या आ गया? वन, तो one into one minus one, two two ज़ा फोर। अब क्या आ गया? एलसीएम में क्या आ गया? फोर आ गया। Minus three minus one, minus minus क्या होता है? प्लस, तो माइनस फोर बाय फोर, तो फोर से फोर कैंसिल, आंसर क्या आ गया? माइनस वन। और यही क्या है हमारा आर एच एस, और ये हमने प्रूफ कर दिया, ठीक है। तो आपको वैल्यूज़ निकालनी सीखनी पड़ेगी, कंपलसरी है। और जब हम सिलेबस स्टार्ट करेंगे तो एक बार हम बहुत अच्छे से बेसिक से बिल्कुल कि ट्रिग्नोमेट्री क्या होता है, कहाँ से आया, एंगल्स कैसे निकालते हैं, एक एक चीज़ बेसिक में देखेंगे। ये तो हमने सिर्फ एक ओ, ओ, हमने सिर्फ इसका एक ओवरव्यू देखा था कि हमें ट्रिग्नोमेट्री और आगे के क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना है। अब मैं आपको प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन मैं आपको सेंड कर रहा हूँ, आपके ग्रुप में आ जाएंगे क्वेश्चंस, तो आपको उन सभी क्वेश्चंस को सेम टू सेम तरीके से सॉल्व करके आपको रखना है, ठीक है। फिर अगर कोई डाउट आए तो फिर आप पूछ लेना, ठीक है। Thank you.